दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने whatsapp par backup को कैसे बंद कर सकते हैं ताकि आपकी कोई भी चैट्स वगैरह जो हैं वो गूगल ड्राइव में बैकअप ना हो। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने फ़ोन में व्हाट्सएप ओपन कर लेना है। हम यहाँ पे व्हाट्सएप बिजनेस ओपन कर रहे हैं, बट आप अगर व्हाट्सएप ओपन करेंगे तो भी आपको सेम ही सेटिंग मिल जाएगी उसमें। तो यहाँ पे आप अपना व्हाट्सएप ओपन कर लीजिए। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद आपको साइड में थ्री डॉट्स दिखेंगी, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। आप यहाँ पे सेटिंग्स पर क्लिक कर लीजिए। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा। यहाँ पे आपको एक चैट्स का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। चैट्स पे क्लिक करेंगे तो नया इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको करना है नीचे की ओर स्क्रॉल। नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा चैट बैकअप का, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है एक ऑप्शन दिख जाएगा बैकअप टू गूगल ड्राइव। यहाँ पे आप देख सकते हैं डेली लगा हुआ है, हो सकता है आपके में वीकली लगा हो या फिर हो सकता है आपके में मंथली लगा हो, तो वो गूगल ड्राइव में ऑटोमेटिक जो है बैकअप हो जाएगा। मंथली या फिर डेली लगा होगा तो डेली बैकअप हो जाएगा। तो बंद करने के लिए आप इसी पे क्लिक करिए और यहाँ पे नेवर पर क्लिक कर दीजिए, या फिर आप चाहें तो यहाँ पे जो है only when I tap backup पे भी क्लिक कर सकते हैं। इससे होगा क्या, आपको आईडी यहाँ पे एक सेलेक्ट करनी होगी और आईडी सेलेक्ट करने के बाद आप जब यहाँ पे बैकअप पे क्लिक करेंगे तभी बैकअप होगा। लेकिन आप चाहते हैं कि अगर हम बैकअप पे क्लिक करें तब भी बैकअप ना हो, तो आप इस पे क्लिक करके नेवर पे क्लिक कर दीजिए। तो इस टाइप से आप अपने फ़ोन में whatsapp पर बैकअप को बंद कर सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।